नमस्कार। दूरदर्शन यादगिरी के हिंदी प्रोग्राम Chameli की इस नई प्रस्तुति में मैं आपकी होस्ट पूनम गोलेछा आप सबका तहे दिल से स्वागत करती हूँ। कम शब्दों में बहुत कुछ कह जाना, हास्य, चतुराई, ये एक कला है, ये एक आर्ट है। आज जिससे हम आपकी मुलाकात करवाने जा रहे हैं वह इसमें माहिर है। हास्य कवि, व्यंग किस तरह से किया जाता है, कम शब्दों में अपनी बात को कह जाने में ये माहिर है। मात्र आठ साल की उम्र में इन्हें रामचरितमानस, भगवत गीता कंठस्थ थी। बारह साल की उम्र से तो इन्होंने लिखना शुरू कर दिया। ऐसे ज्ञानी व्यक्ति आज हमारे साथ दूरदर्शन यादगिरी के स्टूडियो में मौजूद हैं, जो हमें हंसाने वाले हैं, जो अपनी कविताओं के बारे में हमसे बात करने वाले हैं। हैदराबाद में किस तरह से कविताओं का ये सिलसिला जिस तरह से शुरू हुआ, उससे आज हमें ये रूबरू कराएंगे। हमें बहुत खुशी है, हम बहुत तहे दिल से स्वागत करना चाहते हैं श्री वेणुगोपाल भट्टड़ जी का। आपका बहुत बहुत स्वागत है दूरदर्शन यादगिरी के स्टूडियो में। हम आपसे ये जानना चाहते हैं कि आठ साल की उम्र में किस तरह से एक छोटे से बच्चे को, जो आज की डेट में जो बॉलीवुड के गाने सुनकर वो ज़्यादा याद रह जाते हैं, ना कि भगवत गीता, रामचरितमानस और दोहे खास करके जो मुश्किल है समझना, आठ साल की उम्र में आपने कंठस्थ कर लिया और कई सारे आपने पुरस्कार भी जीते मंच पर जाकर जब आपने इन सबको बोला और प्रतियोगिताओं में जब आपने भाग लिया, और बारह साल की उम्र से तो आपने लिखना शुरू कर दिया।
जी जी।
आपकी जर्नी की शुरुआत कैसे हुई?
ऐसा है कि घर का वातावरण शुरू से ही भक्ति में रहा और पिताजी रामचरितमानस के अच्छे मतलब जानकार थे और घर में रोज़ गीता के एक अध्याय का पाठ, श्रीमद् भागवत का पाठ, ऐसा होने के बाद में ही फिर भोजन वगैरह का प्रबंध होता था।
जी। अच्छा। अच्छा। ओह!
तो ये वातावरण मिला दादा से, पिताजी को, पिताजी से हमको, इस तरह मतलब वो था।
जी। जी।
और तो जैसे अब एक संत को हम ले लें, तुलसीदास जी को, तो उसके पीछे पीछे कबीर, रहीम, ये सब आ जाते हैं।
बिल्कुल।
तो जैसे फिर उसमें रुचि जाग जाती है।
जी।
और मैं वैसे राजस्थान में पैदा हुआ तो वहाँ से छुटपन में ही यहाँ आ गए।
जी।
पिताजी के व्यवसाय के सिलसिले में पिताजी यहाँ आए तो फिर बाद में हम यहाँ आ गया।
जी।
उस समय जो <clears throat> रज़ाकार पीरियड था, आज़ादी हैदराबाद को मिलनी थी, तब हम लोग आ गए।
जी।
तो फिर उसके बाद में यहीं हमारा निवास हो गया। तो हमारा जो क्षेत्र था उसके आसपास का एरिया सभी हिंदी भाषी लोगों का था और विशेषकर मारवाड़ी समाज, राजस्थानी समाज, जैसे बेगम बाज़ार कहते हैं, महाराजगंज, मुख्तियारगंज, ये सब आसपास का एरिया था।
जी। अच्छा। जी। जी जी जी।
तो वहाँ का वातावरण भी इसी तरह का था।
अच्छा।
तो रात्रि में भजन मंडली होना, हर मंदिर में कुछ कीर्तन होना, तो वहाँ दोहों की पर वो मतलब प्रतियोगिताएं होना, इस तरह सब चलता था।
ओह! अच्छा।
आ, हाँ, मैं राजस्थान से हूँ।
तो आप राजस्थान से हैं और मतलब ख़ासकर आप ना केवल हिंदी में बल्कि आप राजस्थानी में भी काफ़ी लिखते हैं।
जी।
जितनी आपकी कमांड हिंदी पर है उतनी ही राजस्थानी भाषा पर भी है।
जी।
लेकिन जब आप हैदराबाद आए, आमतौर पर यहाँ पर तेलुगु ज़्यादा बोली जाती है, तेलुगु के प्रति यहाँ पे लोगों का ज़्यादा झुकाव होता है। उस माहौल में जो जिस क्षेत्र में आप रहे, आप बता रहे थे कि वहाँ हिंदी भाषी लोग भी थे, बट इस स्तर पर जिस तरह से आप जो आज कविताएं लिखते हैं, हास्य लिखते हैं, व्यंग करते हैं, उस स्तर पर हैदराबाद में किस तरह से हिंदी में लिखना और किस तरह से लोगों के प्रति जो हिंदी में रुचि जागरूक करी आपने, उस जर्नी के बारे में भी हमें बताइए।
ऐसा है कि हैदराबाद को तेलुगु भाषा के हिसाब से नहीं देखा जाना चाहिए।
अच्छा।
आ, ये तेलंगाना जो पहले आंध्र प्रदेश था, ये पूरा मिला करके और छोटे गांव में, यहाँ तो कभी तेलुगु आप बोली ही नहीं जाती थी नगर में तो। नगर में बहुत कम तेलुगु बोली जाती थी।
अच्छा।
यहाँ तो जो मिली जुली हमारी जो हिंदी भाषा, हिंदी जैसे कहते हैं कि उर्दू हिंदी मिश्रित जो है, वही भाषा बोली जाती रही।
जी, जी, जी। अच्छा।
कभी यहाँ तेलुगु भाषा का प्रभुत्व नहीं रहा।
अच्छा।
तेलुगु चलती थी लेकिन ऐसा नहीं था।
जी।
तो ये यहाँ का वातावरण जो है हिंदी का ही रहा शुरू से, और इन बोलचाल की भाषा ये रही यहाँ की।
जी, जी। जी।
हाँ, थोड़ी सी भाषा में मतलब जो लहजे में जो थी वो अलग अलग अल, अलगपन था जिसे कहते हैं।
जी। जी।
बाकी बोलचाल की भाषा यही थी यहाँ पे, तो इसमें जो कोई ज़्यादा कठिनाई नहीं हुई।
जी। अच्छा।
और राजस्थान का होने से लिपि तो वही है,
अच्छा, हाँ, लिपि वही।
लिपि वही है, तो उसमें भी कोई कठिनाई नहीं आई।
अच्छा।
और फिर यहाँ रहने के साथ साथ जो कवि सम्मेलनों के माध्यम से और भी दूसरी यात्राएं, धार्मिक यात्राएं, जो रुचि के अनुसार, मतलब मैं बहुत यायावरी किस्म का व्यक्ति रहा, तो उसमें तरह तरह की भाषाएं सीखने का, तरह तरह की बोलियां, तरह तरह के लोगों से व्यवहार, बातचीत, ये सब जानकारी होती रही।
जी। जो घर के माहौल से आपने आ, मतलब आपकी रुचि तो बढ़ी इसमें, लिखना किस तरह से आपने शुरू किया? और लिखते लिखते जैसे आप हास्य में किस तरह से आए, व्यंग में किस तरह से आए?
जी।
वो बोलते हैं कि लाइफ में कुछ ऐसा माहौल क्रिएट हुआ है शायद आपकी लाइफ में जो आपने लोगों को हंसाना अपना अपना जीवन का उद्देश्य बनाया?
घर में मेरी माताजी राजस्थान के मुहावरे बहुत बोलती थी, हर बात में मुहावरों का इस्तेमाल करती थी और मुहावरों में भी हंसी का पुट भी काफ़ी होता था और घर में अच्छी खासी मतलब कि राजस्थानी बोली जाती थी और लहजा भी राजस्थानी होता था।
अच्छा। <laughs> अच्छा। अच्छा।
ये यहाँ के नहीं, यहाँ आकर के लहजा बिगड़ जाए ऐसा नहीं था।
अच्छा।
और फिर मैं मैं बारह साल का था तो उस समय मैं था टेंथ में।
जी।
पहले आप बोलेंगे कि बारह साल के होकर के टेंथ में कैसे चले गए,
हाँ, टेंथ में कैसे, मैं वही पूछने वाली थी।
तो वो टेंथ में ऐसे था कि पहले ये नहीं था कि भाई आप लाइन से आइए,
अच्छा। <laughs>
तो पहले <laughs> धकापेल थी, तो मैंने सीधा जो है मेरा प्रवेश दूसरी कक्षा में हुआ।
अच्छा।
फिर दूसरी कक्षा में एक बद्रुका जी का यहाँ स्कूल हुआ करता था हमारे घर के पास ही, जो अब उनका बद्रुका कॉलेज है, उनका ही स्कूल था।
जी। जी, जी, जी।
तो उसमें मैं दूसरी कक्षा में हुआ और वहाँ से सीधा एक एलएमजी स्कूल है बेगम बाज़ार में, वहाँ दूसरी से सीधा मैं पाँचवीं में गया।
ओह!
तो वो क्या करते थे, बुला करके पूछते थे, उसकी परीक्षा लेते थे और बोलते थे कि भाई अरे आप ये सुनाइए, ये बताइए, ये हिंदी ये अंग्रेजी पढ़ के बताइए, तो वो ठीक है, हाँ इसको पाँचवीं में डाल दो।
अच्छा। अच्छा। <laughs> अच्छा।
तो इस तरह मैं दसवीं में जो है बारह साल का था।
<chuckles> वाह!
उस समय ये 1960 की बात है, 1960-61 के बस 1960 की बात है।
जी।
उस समय एक पिक्चर आई थी, जिस देश में गंगा बहती है, और राज कपूर की पिक्चर थी।
जी। जी।
उसमें एक गाना था कि होठों पे सच्चाई रहती है और वो क्या है, तो हम उस देश के वासी हैं, वो गाना चल रहा था।
जिस देश में गए, हाँ।
और उसी दौरान हमारे एलएमजी स्कूल की Lal Girji Mahesh Girji Goswami school LMG school, तो उसकी पत्रिका निकलती थी सालाना, उसका नाम था दीप।
जी। जी। अच्छा।
तो उस पत्रिका के लिए सबको कहा गया भाई अपने अपनी रचनाएं, कविताएं, कहानियाँ, पहेलियाँ जो जो भी आप चाहते हैं वो भेजिए, दीजिए, हम उसको प्रकाशित करेंगे।
ओके।
हमने हमने कहा अपना भी नाम छपेगा।
अच्छा। <chuckles>
कविता की लगती थी, नाम छपने की वो खुशी थी कि हमने लिख करके भेज दी, छप गई तो छप गई।
हाँ।
तो हमने लिख करके उस पर एक पैरोडी बना के भेजी, जो अभी याद नहीं है मुझे, और वो उस समय पैरोडी बना के भेज दी।
जी।
वो पैरोडी पूरा एक पेज में मुझे उन्होंने दिया और एक पेज पे पूरी पैरोडी उन्होंने छाप दी।
वॉव!
अब वो साहब उसमें छप गई। अब उस पत्रिका को लिए लिए हम बगल में कम से कम दो चार महीना घूमते रहे, जब तक कि वो <laughs> पट करके उसका ये नहीं हो कि वो मेरा नाम छपा है, मेरी कविता मेरी।
<laughs> <laughs>
तो ये तो हमको वो प्रोत्साहन मिल गया।
बिल्कुल।
फिर उसके बाद के अंदर घर के वातावरण से कभी दोहा बना दिया, कभी किसी बच्चे एक दो लाइन का कुछ मजाकिया बात बना दी हमारे मैं, प- काका जी।
अच्छा।
तो ऐसे करते करते मैंने कुंडली छंद में काफ़ी प्रयोग किए, कुंडली छंद में जो है बहुत किया।
ओह!
फिर जो है हमारे एक निर्भय हाथरसी के, के बहुत बड़े कवि हुए हैं और बहुत सिद्ध कवि हुए हैं हाथरस के।
जी।
उनका मुझे बहुत अच्छा शुरू से ही सानिध्य प्राप्त होता रहा।
जी।
यहाँ हिंदी के कवि सम्मेलन साल में इक्का दुक्का हुआ करते थे, लेकिन जो है हिंदी के कवि सम्मेलन बहुत कम होते थे, उसमें लोग आते थे।
जी।
यहाँ जो हिंदी कवि सम्मेलनों की परंपरा शुरू हुई हैदराबाद में, तो ये गुलजार हाउस एक जगह है चार मीनार के पास में, उसके आसपास में शाम के समय कवि लोग जमा हुआ करते थे।
हुँ, हुँ। जी, जी। अच्छा।
और कहीं कोई ठिकाना तो था नहीं, लेकिन उस समय सात साढ़े सात बजे दुकानें बंद हो जाया करती थी।
अच्छा।
तो दुकानों के बाहर जो उनके जो उस समय हम उसको चबूतरा कहते हैं, वो चौतरे के ऊपर हाँ बैठ जाते थे कवि लोग। और उसमें कालीचरण गुप्त राही, शिवदयालु भ्रमर, डी एस सिंह लाट और गिरिजा शंकर गिरीश और ऐसे हरिश्चंद्र गुप्त हमारे अभी अच्छे कवि हैं, अजीत गुप्ता उनके पिताजी, तो ये सब लोग वहाँ जमा।
जी।
तो मैं भी था छोटा, तो मैं उस समय बस बारह से निकल के चौदह पंद्रह साल का रहा हूँगा।
अच्छा। ओह!
तो सुनना ज़्यादा, बोलने का तो सवाल ही नहीं, मेरे से दस पंद्रह पंद्रह साल बीस बीस साल उम्र के बड़े लोग थे वहाँ, तो सुनते थे उनको एक एक, तो, तो कभी कभी बीच में अपनी भी कुछ सुरसुरी छोड़ देते थे यूँ ही, अरे बड़ा अच्छा बोलता है भाई, बहुत अच्छा बोलता है, अरे लिखा करो बोला करो बोला।
हाँ, हाँ, हाँ। हाँ। <chuckles> अच्छा। <laughs>
अब वो प्रोत्साहन मिलता तो हम भी कुछ चार छः लाइन लिख करके ले जाया करते।
वेरी नाइस।
तो वो लोग जब कवि सम्मेलन करते थे तो बहुत कम होते थे कवि सम्मेलन, साल में इक्का दुक्का कोई होते थे।
जी। जी।
उर्दू के मुशायरे बहुत होते थे हैदराबाद में, हिंदी के कवि सम्मेलन न के बराबर होते थे।
अच्छा।
शुरू में यही जो नाम मैंने गिना है, इसमें एक दो नाम और है, नगीन दास नागेश वगैरह, तो कुछ नाम मैं भूल भी रहा हूँ, इंद्रजीत सिंह निश्चल, टोटल कुल मिला के दस बारह नाम से ज़्यादा नहीं थे।
जी। बस, हाँ।
तो ये लोग हुआ करते थे। तो ये गुलजार हाउस के पास बेगम बाज़ार और धूलपेट, ये तीन चार जगह थी जहाँ हिंदी के कार्यक्रम हुआ करते थे।
जी। ओके।
तो फिर एक बार मैं इसमें उन्होंने हिम्मत करके मैंने कहा चलो हम भी सुनाते हैं, खूब प्रशंसा मिली, खूब वाहवाही मिली।
अच्छा। अरे वाह!
और सबसे बड़ी बात ये थी कि उस समय यहाँ हिंदी में हास्य लिखने वाला कोई नहीं था, कोई भी नहीं था।
ओह!
हाँ, उर्दू में ज़िंदा दिलान हैदराबाद था, उसके बहुत मुशायरे होते थे, उर्दू में हास्य लिखने वाले भी बहुत थे, लेकिन हिंदी में ये अभाव था।
अच्छा।
तो नया क्षेत्र था, तो मुझे हाथों हाथ लिया गया और बहुत अच्छा मतलब उसमें से मिला।
और आप छोटे भी थे काफ़ी, तो वो भी शायद लोगों को अच्छा लगता होगा कि इतनी छोटी उम्र में कोई अगर हास्य लिख रहा है, तो वो उसे भी हमें प्रोत्साहन देना चाहिए, तो वो भी एक बहुत अच्छी बात थी।
हाँ, छोटा तो वो भी वो मिलता ही है, वो तो अच्छा लगता है। हम्म, हम्म। हाँ, जी जी, हाँ जी, जी जी जी। तो ऐसा इस तरह वहाँ कवि सम्मेलन की शुरुआत हुई। फिर हमारे एक अच्छे बड़े मंच संचालक नाम है उनका, रामरिख मनहर हुए हैं, अब नहीं है, बम्बई के थे।
जी।
उनसे बढ़िया मंच संचालक कोई कवि सम्मेलन का हुआ नहीं आज तक।
अच्छा।
तो वो किसी कार्यक्रम में हैदराबाद आए और कवि सम्मेलन में उन्होंने मुझे सुना।
जी।
तो उन्होंने मुझे 1969 में बम्बई के पास में कल्याण के कवि सम्मेलन में, एक अखिल भारतीय कवि सम्मेलन में मुझे बुलाया।
ओह! जी। अरे वाह!
तो उसके अंदर जो है पूरा हास्य रस का कवि सम्मेलन था, वहाँ हास्य ही पढ़ना है।
अच्छा। ओह!
तो सेंचुरी रेयान वो मिल थी, उसमें उसके हाल में कार्यक्रम था।
जी।
मुझे ने कहा तुमको आना है वहाँ, और पहला कार्यक्रम, और तो हम तो उस स्थिति में नहीं थे कि उससे पूछें कि क्या मिलेगा।
अच्छा। <laughs> अ, हाँ।
और फिर हम जब वहाँ गए तो उसमें रामरिख मनहर के संचालन में उस समय के सिद्धहस्त कवि पद्मश्री गोपाल प्रसाद व्यास, पद्मश्री काका हाथरसी, निर्भय हाथरसी और आपके के शैल चतुर्वेदी, ओम प्रकाश आदित्य, विश्वनाथ शर्मा विमलेश और ऐसे कई बड़े बड़े नाम थे।
जी। जी।
तो हम भी, हमको भी उसमें पढ़ने का अवसर मिला। वो खूब मतलब वहाँ सराहे गए। उन सब में राजस्थानी में बोलने वाला मैं अकेला था और वो राजस्थानियों का मजमा भी राजस्थानियों का था, सुनने वालों का।
अच्छा। ओह!
तो बड़ा हंगामा रहा।
मज़ा आ गया। <laughs>
तो मनहर जी साल में कम से कम 40-50 कवि सम्मेलन किया करते थे पूरे देश भर में, और बड़े बड़े कवि सम्मेलन।
बाप रे! अच्छा।
तो उसमें से आधे से ज़्यादा में मैं उनके साथ हमेशा हुआ करता था।
क्या बात है!
बोले यार इस तरह मतलब पूरे देश भर में भ्रमण का अवसर भी मिला और कविता परवान भी चढ़ी और बड़े बड़े दूसरे कवि लोगों से, अच्छे कवि लोग दोस्ती भी हुई, मुलाकात भी हुई, सानिध्य में मिला ऐसा।
फैंटास्टिक। जी। मिलना भी हो जाता है, हाँ। बिल्कुल, बिल्कुल। तो जब आप दूसरों से मिलते हैं, कई और कवियों से जब आप मिलते हैं तो अ, उनकी जो सोचने की थॉट प्रोसेस होती है, उनकी जो सोचने की प्रतिक्रिया होती है, किस तरह से आपकी ऑडियंस भी चाहती है आपकी बात सुनना, नई-नई कविताएँ लिखना, नया-नया हास्य लिखना, ये भी एक बहुत बड़ा चैलेंज हो जाता है।
जी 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 हम्म।
तो आपकी प्रेरणा का क्या अ, क्या सोर्स रहा है? मतलब आप हास्य अ, किस टॉपिक पर लिखना पसंद करते हैं या फिर कहाँ से आप अपनी इंस्पिरेशन अ, you know ढूँढते हैं हास्य लिखने में?
हास्य लिखने के लिए ढूंढने की आवश्यकता नहीं है।
अच्छा।
चलते फिरते में कुछ भी अटपटी बात मिल जाए, कुछ भी विसंगति मिल जाए, कुछ भी ऐसा देखने में आ जाए कि भाई क्या लिखा है यार, इसमें तो मज़ा आ रहा है, अलग बात बात अलग बन रही है, ये कुछ लिख और रहा है।
अच्छा।
जैसे हम ट्रेन में जा रहे तो वहाँ लिखा हुआ कि देशभक्त बनिए, हमने कहा सिर्फ बनिए ही देशभक्त है क्या?
<laughs>
तो ऐसा कुछ ना कुछ अटपटी बात मिल जाती है कि भाई इस पे बात से निकल जाते हैं, भाई वाह वाह वाह, इस पे इस पे कुछ बनाया जाए।
अच्छा।
और किसी को देखा आ, ऐसा मतलब कि
कुछ एकदम से आपके माइंड में आ रहा हो जो म मतलब बिना किसी अ, उसके आपको अगर कुछ दिमाग में आ रहा हो तो 2-4 पंक्तियाँ सुनाइए।
हाँ हाँ, नहीं ऐसा तो मतलब अब उस समय ऐसा हो था कि भाई कुछ तुरंत में सुना भी दे सकते थे।
जी।
अब बाकी सब उम्र का तकाजा भी है थोड़ा। <laughs> तो थोड़ा हाँ।
<laughs> बट इतने सालों का आपका एक्सपीरियंस है। चलिए प्रोग्राम के दौरान अ, सुनेंगे तो सही सुनेंगे तो सही, बिना आपकी कविताएँ सुने हम जाने नहीं देंगे आपको, क्योंकि आप काफ़ी जानी मानी व्यक्तियों के सामने भी आपने अपनी कविताएँ सुनाई हैं।
हाँ, प्रोग्राम के दौरान कुछ सुनाएँगे। हम्म। जी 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 हम्म। हम्म। हम्म।
<clears throat> काफ़ी आपको प्रशंसा मिली है उनसे, जैसे कि आप बता रहे थे हरिवंश राय बच्चन जी के सामने भी आपने अपनी कविताएँ पढ़ी है, उन्होंने भी काफ़ी अप्रिशिएट किया है।
हम्म। जी जी।
और ये तो खुद एक कवि है जो कई सारी उन्होंने कविताएँ लिखी हैं, बट जाने माने जैसे पॉलिटिशियंस भी हैं, इनके सामने भी आपने कई सारे कविताएँ पढ़ी हैं, अपनी रचनाएँ उनके सामने वो करी हैं, तो काफ़ी आपको अप्रिसिएशन मिला है।
जी। जी। जी जी जी।
तो हास्य के साथ साथ, हास्य तो एक जॉनर हो गया, उसके साथ साथ आप व्यंग भी लिखते हैं, तो इन इसकी शुरुआत कैसे हुई, या शुरू से ही आपने मतलब सोच रखा था कि मैं मतलब हास्य भी लिखूंगा, मैं व्यंग भी लिखूंगा, दोनों को कंबाइन करके भी लिखूंगा, या कहीं से सुनकर you know कोई कवि सम्मेलन में जाकर आपको ये थॉट मिला या प्रेरणा मिली?
जी। नहीं, ऐसा था कि उस समय जो कवि सम्मेलन हुआ करते थे उसमें एक हास्य का कवि होता था, बाकी दो तीन गीतकार, दो एक वीर रस के कवि, एक दो श्रृंगार की कवियत्री, इस तरह होता।
अच्छा। अच्छा।
एक हास्य के कवि को बुलाया जाता था।
अच्छा।
वो चलते चलते अब स्थिति ये हो गई है कि पूरा कवि सम्मेलन ही हास्य कवि सम्मेलन हो रहा है, जहाँ देखो वहाँ हास्य कवि सम्मेलन ही हो रहा है।
हाँ। <laughs>
अब लोगों को जो है बाकी जो दूसरी कविताएं हैं या दूसरा उस समय के अलग नमूने की कविताएं हैं और ये सब तो वो घर से ही ऊब करके आता है, फिर यहाँ आकर के भी वही मिले उसे, तो आदमी मतलब वो नहीं।
अच्छी बात है। <laughs> वो तो है।
और दूसरा कि लंबी लंबी कविताएं सुनने का किसी को समय नहीं है, और समय भी नहीं है, रुचि भी नहीं है, तो उसको तुरंत में झटपट इंस्टेंट चीज़ चाहिए, तुरंत में चाहिए।
हाँ, ट्रू, ट्रू,
तो वो आदमी जो है छोटी छोटी रचनाएं पसंद करता है, तुरंत में बात हो जाए।
वो तो है, वो तो है।
तो उसमें हमने देखा कि ये अच्छी, तो और विशेषकर इसमें मंच की रचनाएं अलग होती है और गोष्ठी की रचनाएं अलग होती है, और छपने की रचनाएं और गोष्ठी की रचनाएं करीब करीब एक होती है।
जी। अच्छा।
लेकिन जो मंच की रचनाएं होती है उसमें उसका, उसके आपकी प्रस्तुतिकरण भी कैसा है ये भी इस पर निर्भर करता है।
पे निर्भर करता है, बिल्कुल, बिल्कुल,
उसको शब्द को जीवंत बनाना और उसको उसी तरह से संप्रेषित करना सामने, तो ये सामने वाले उस पर ये होता है।
बिल्कुल, बिल्कुल।
तो ऐसा तो हमें बड़े कवियों के साथ में हरिवंश राय बच्चन हैदराबाद आए थे।
जी।
यहाँ ये जो पहले नवरंग टाकी जब है, वहाँ पर हिंदी प्रचार सभा का दीक्षांत समारोह हुआ था।
अच्छा।
ये मैं समझता हूँ सिक्सटी सेवन सिक्सटी सेवन के करीबन बात होगी।
अच्छा।
तो उसमें वो आए थे। तो उसमें दीक्षांत समारोह में मैं अठारह उन्नीस साल का था, तो उसमें उनसे आग्रह किया गया, जब सब हो गया तो भाई वो मधुशाला सुनाइए, मधुशाला सुनाइए, उनकी मशहूर मधुशाला मधुशाला लोगों ने आवाज़ लगाई, अरे नहीं हाँ हाँ करते रहे जैसा होता है।
हाँ। हुँ।
फिर उन्होंने कहा अच्छा भाई ऐसा जब तक मेरा मुड़ बने आप लोगों में से कुछ सुनाइए।
अच्छा।
अब सुनाइए तो वहाँ एक दुलीचंद शशि थे, एक कालीचरण राही थे और एक कोई कवि थे, तो वो थे।
जी।
तो उन्होंने कहा भाई अरे अरे, तो आयोजकों ने कहा, वो सुशीला देवी जी थी हिंदी प्रचार सभा की, उन्होंने कहा अरे भाई ये कुछ सुनाइए, तो फिर ये सुनाएंगे सुनाएंगे सुनाएंगे।
जी।
तो बोले चलो ठीक है ठीक है। तो उसने कहा अरे लड़के तुम भी कुछ सुनाओगे क्या?
अच्छा।
अरे हम तो मौका ही ढूंढ रहे थे। <laughs> हमने कहा चलो सुनाएंगे।
<laughs> हाँ।
तो कुंडली छंद में कुछ दो तीन छंद उन्होंने सुनाई, अच्छा खिलखिला दिया। शुरुआत हमसे ही करी कि छोटे हम थे ही।
हाँ।
फिर उनके बाद में दो शशि जी ने, राही जी ने और एक दो कवि और थे, उन्होंने सुनाया। फिर बच्चन जी ने मधुशाला सुनाई, हमने प्रणाम प्रणाम किया, आशीर्वाद दिया उन्होंने, इस तरह।
जी। अच्छा, वेरी नाइस।
बाद में तो जो दूसरे कवि हैं गोपाल प्रसाद व्यास और गोपाल दास नीरज जी, पद्मश्री और पद्म भूषण हो गए अब तो, अब तो है भी नहीं।
जी।
तो उनके साथ में बहुत, माणिक वर्मा जी के साथ में, ओम प्रकाश आदित्य के साथ में खूब मंच साझा किए।
अरे वाह!
तो उनका विशेष मुझ पे आग्रह रहा। अभी एक उदय प्रताप सिंह है, अभी लखनऊ रहते हैं, अभी है वो नाइन्टी टू नाइन्टी थ्री के है अभी, तो उनके साथ भी खूब मंच साझा किए।
जी। जी।
तो
आप जिस तरह से सारे लोगों के नाम बोल रहे हैं, ऐसा मतलब आपकी मेमोरी काफ़ी तेज़ है, आपको शायद सारा जो आपने कवि सम्मेलनों में अभी तक भाग लिया है वो सारा स्पष्ट है, नाम भी आपको काफ़ी अ, याद है, तो बहुत अच्छी बात है क्योंकि जो लोग क्रिएटिव होते हैं, जो इस फ़ील्ड से जुड़े होते हैं, उनकी मेमोरी मैंने देखा है कि जनरली थोड़ी शार्प रहती है क्योंकि शायद आप किताबें भी बहुत पढ़ते हैं।
जी। जी जी हम्म।
आप बता रहे थे कि आपको मतलब रूम में अगर बंद कर दिया जाए किताबों के साथ तो आपके लिए वो काफ़ी है, आपको और कुछ नहीं चाहिए।
हाँ हाँ बस ये तो है।
तो <laughs>
और किताबों में भी मेरे पसंद की मिल जाए तो ठीक, न मिल जाए तो कोई भी मिल जाए।
वाह!
मतलब ये ज़रूरी नहीं किताब मेरी पसंद की मिले तो बहुत अच्छा, नहीं तो ये टीवी और ये आपके मोबाइल ये सब देखने से ज़्यादा मैं पसंद करता हूँ ये पढ़ना।
जी। वाह!
और इस तरह मेरे पास में हज़ारों किताबों का संग्रह है, अच्छे बड़े नामचीन कवियों का, लेखकों का, उनकी हस्ताक्षरित पुस्तकें जो उन्होंने मुझे भेंट करी है और मैंने उनसे भेंट करी है, कुछ कई उन्होंने भेंट करी, कई उन्होंने मैंने भेंट ली <laughs> क्योंकि मुझे जमा करने का संग्रह था, वो तो संग्रह का शौक़ था।
अच्छा। ओह! अरे वाह! अच्छा। हाँ, बिल्कुल। बिल्कुल, बिल्कुल।
तो इस तरह वो हाँ।
पर बहुत अच्छी बात है ये और आज की जनरेशन आज की जो युवा पीढ़ी हमारा ये प्रोग्राम देख रही है, एक तो ये बहुत बड़ा इंस्पिरेशन है। मतलब अगर आप अपने आप को मेंटली इतना एजाइल और फिट रखना चाहते हैं तो बहुत ज़रूरी है कि ये जो आज का हम बोलते हैं ना इडियट बॉक्स है, जो जिसके आप गुलाम बन चुके हैं, जो मोबाइल है हमारा, मी इंक्लूडेड, कि किताबों से दोस्ती करिए। जो हमारी ज़िंदगी में हमारे बच्चे बोलते हैं ना हम बोर हो रहे हैं, आपकी ज़िंदगी से ये बोर शब्द निकल जाएगा अगर आप किताबों से दोस्ती करो तो। किताबें, books are your best friends. तो ये एक बहुत बड़ा एक इंस्पिरेशन हम ले सकते हैं वेणुगोपाल जी की लाइफ से। इसी बात पे कहीं मत जाइएगा, हम अभी आते हैं एक छोटा सा ब्रेक लेकर, हमारे साथ जुड़े रहिए चमेली पर। Welcome back. Doordarshan Yadagiri के हिंदी प्रोग्राम चमेली की इस प्रस्तुति में हम बात कर रहे हैं एक बहुत ही नामी कवि से, वेणुगोपाल जी भट्टड़, जो हमसे बात कर रहे थे अपनी रुचि के बारे में, जो कविताएं वो लिखते हैं, किस तरह से कई हज़ारों कवि सम्मेलनों में ये जा चुके हैं, कई नामी कर्मी लोगों के सामने ये अपनी कविताएं सुना चुके हैं, इन्हें काफ़ी सराहना भी और प्रोत्साहन भी मिला है। मैं आपसे अब पूछना चाहूँगी कि जब आप राजस्थान से यहाँ पर आए, जैसे आप एक बहुत ही जैसे छोटा सा माहौल होता है कि घर के पास भाई प्रोग्राम हो रहा है तो चलो हम वहाँ पे कविताएं पढ़ लेते हैं, या फिर वहाँ पे दोहे बोल देते हैं, या घर में जैसे मस्ती मजाक में। बट ये जो कवि सम्मेलनों का सिलसिला है, आप बता रहे थे कि पहले बहुत कम यहाँ कवि सम्मेलन होते थे, किस तरह से एक फॉर्मल स्ट्रक्चर बना, किस तरह से ये सिलसिला शुरू हुआ कवि सम्मेलनों का, किस तरह से आपने इसमें योगदान दिया अपना कि चलो हम एक फॉर्मली कवि सम्मेलन यहाँ पे करना शुरू करते हैं, आपका उसमें क्या योगदान और आपका क्या उसमें जर्नी रही?
जी जी। यहाँ जो अखिल भारतीय कवि सम्मेलन होते थे तो अग्रसेन समिति ने उसको शुरुआत की यहाँ पर, और उसमें दूलीचंद शशि हमारे जो सांच के साथी के प्रथम सचिव थे।
जी। जी। जी।
तो सांच के साथी के बारे में एक दो बात बता दूं मैं।
जी, बिल्कुल।
यहाँ की हिंदी कवियों की सबसे पुरानी संस्था सांच के साथी, यानी मैं बाद में ज्वाइन हुआ उनमें, तो वो उन्नीस सौ इकसठ से उनको हम गिनते हैं, लेकिन उससे पहले से लोग जमा हो, जैसे मैंने कहा कि वहाँ गुलजार हाउस पर जमा हो जाते थे और बात करते थे।
अच्छा। अच्छा। जी। जी। जी, जी, जी।
फिर एक ओ, एक ओम प्रकाश संगी थे, उनके निवास स्थान पर हम बैठा करते थे, तो वहाँ सब आपसी बातचीत हो, तो इस तरह वहाँ एक रुचि जागृत हुई।
अच्छा। जी।
एक यहाँ मुनिंद्र जी थे, तो वो हैदराबाद समाचार एक पत्र निकालते थे, उन्होंने इनको बहुत प्रोत्साहन दिया।
जी।
वो अपने घर पे भी गोष्ठियाँ करवाते थे, बुलाते थे, जिसमें दुष्यंत कुमार और भी कई नामी गिरामी लोग आते थे।
जी।
निदा उर्दू के भी काफ़ी लोग आए, निदा फाजली आए, बशीर बद्र आए, बहुत से लोग आए, तो उनको बुला बुलाया जाता था उनको।
अच्छा।
तो यहाँ ये चलन रहा कि हिंदी में उर्दू वालों को भी बुलाया जाता था। फिर उसके बाद में कई वर्षों तक ये हुआ, तब कहीं जाकर के फिर उर्दू वालों ने भी हिंदी वालों को बुलाना शुरू किया।
हिंदी वालों को बुला अच्छा।
अब ये अभी परंपरा शुरू हो गई है।
गुड, गुड।
तो ये करते करते जो है फिर बात के अंदर इसमें इंद्रजीत सिंह निश्चल जुड़े, और उसके बाद के अंदर हमारे ये बैठकें फिर ओम प्रकाश जी संगीत रहने तक रही। फिर उसके बाद के अंदर एक मारवाड़ी प्रेस पे वीर प्रकाश लाहौटी सावंत थे, उनके पिताजी बहुत अच्छे कवि थे, बालकृष्ण लाहौटी।
अच्छा। जी।
हिंदी भाषा का पूरे दक्षिण भारत में सबसे पुराना प्रेस, जिसमें चौदह भाषाओं में प्रकाशन होता था।
हुँ, हुँ।
उस समय जब वो वो होते थे अक्षर जिसको जमा करके जमा प्रिंट करना पड़ा, चौदह भाषाओं में, और वो प्रेस के मालिक थे।
हाँ, हाँ। ओ बाप रे! जी।
उनके यहाँ से उनके दक्षिण भारतीय प्रकाशन समिति भी थी उसमें, तो वहाँ हमारी बैठकें होती थी।
जी।
और वहाँ नरेंद्र राय और उर्दू में मनोहर लाल बहार, राजा लाल राजा और भी मामचंद कौशिक, बहुत से नाम, बहुत से लोग आते थे।
जी।
फिर काफ़ी लोग उसमें जुड़े। फिर आते आते और दूसरे फिर एक एक बहुत बढ़िया कवियत्री आई, डॉक्टर इंदु वशिष्ठ।
अच्छा।
और उस समय से लेकर, उससे पहले से लेकर के, उससे पहले एक शैलबाला हुआ करती थी, कमल प्रसाद कमल जी थे, उनके साथ एक शैलबाला हुआ करती थी।
जी।
और उसके बाद के अंदर कोई कवियत्री नहीं आई।
जी।
फिर उसके बाद में इंदु वशिष्ठ जो आई, उसके जैसी बढ़िया कवियत्री हमने हैदराबाद में दूसरी तब तक तो नहीं सुनी। अभी काफ़ी लोग इसके अंदर आए हैं और उसके बाद में बहुत से लोग जुड़े इसमें, नई कविता के क्षेत्र से आए, बालकृष्ण शर्मा आए, पुरुषोत्तम प्रशांत, शशिनारायण स्वाधीन, कई नाम हैं, बहुत से लोग आए।
जी, जी। जी। जी।
और फिर अब आगे आए तो फिर ये अहिल्या मिश्रा आई और वो उनके साथ में और भी बहुत से लोग आए।
जी।
फिर हमारे उत्तर भारत से एक महोदय आए जो दक्षिण भारत हिंदी प्रचार सभा में थे, फिर अब वो यहीं बस गए, डॉक्टर ऋषभदेव शर्मा, उनका भी बड़ा मतलब इसमें योगदान रहा।
जी। हुँ, हुँ। जी। हाँ। जी।
बड़ी लंबी यात्रा तब से अब तक, और बीच में मैंने सीधे वहाँ से छलांग लगा करके यहाँ आ गया, बीच में और भी कई पड़ाव जिसमें रहे।
अच्छा। जी, जी।
तो वो जिसके लिए हम बोलें तो बहुत काफ़ी लंबा समय चाहिए।
जी, जी। तो आज कैसा माहौल है?
तो
आप जो बात कर रहे हो वो 60 का दशक है, तब से जब आप काफ़ी छोटे थे, बट आपने हैदराबाद को, यहाँ के जो कवि सम्मेलन का जो माहौल है उसे आपने बढ़ते देखा है, उसमें आपका योगदान भी रहा है।
जी जी। जी।
तो आज कैसा माहौल है? आज जो लिखना चाहते हैं या जो आज लिख रहे हैं, उनके पास क्या माध्यम है अपनी कविताएं सुनाने का? आज किस तरह से वो अपनी कविताएं लोगों तक पहुंचा सकते हैं, किस तरह के कवि सम्मेलनों में वो भाग ले सकते हैं? आज कैसा माहौल है ये बताइए।
उस समय पढ़ने कि मतलब पढ़ना ज़्यादा और लिखना कम वाला मामला था, और आजकल जो है पढ़ाई तो बिल्कुल न के बराबर हो गई है।
हम्म।
सीधा आदमी कलम लेके लिखना ही शुरू करता है ये।
जी।
तो उस समय हमारे हरिश्चंद्र गुप्त हुआ करते थे, तो अजीत गुप्ता है अभी बहुत अच्छे कवि हैं वो अब इस पीढ़ी के, अब हमारे बाद वाली पीढ़ी को वो देख रहे हैं, जिसमें मेरा लड़का कैलाश भट्टड़ भी है और एक नंदगोपाल है।
जी। अच्छा।
ऐसे नए लोग आए हैं, काफ़ी लोग इसके अंदर तो आए।
अच्छा। जी।
तो इनको हम यही बताते हैं कि भैया ये पढ़ो ज़्यादा, और पढ़ने में भी क्या है कि पढ़ने उन्होंने कुछ ज़्यादा पढ़ा नहीं और लिखकर जैसे ही तैयार कुछ हुआ तो जैसे गर्मा गर्म उतार करके परोस दिया जाए, आज कविता लिखी कल सुनाने को तैयार है, तो उसको कोई मीन में कुछ किसी सुधरे।
हम्म। अच्छा। <laughs>
उर्दू में तो एक परंपरा है कि जब तक उस्ताद को दिखा ले नहीं जाए तब तक उसको मंच पे पढ़ने नहीं दिया जाता था।
हम्म। ओह!
अब तो नहीं है वैसी परंपरा, लेकिन पहले हुआ करती थी और बड़े जूतियाँ रगड़ने के बाद में कहीं मंच मिलता था, तो आपको पहले उस्ताद को दिखानी पड़ती थी, उसको ठीक करवाना पड़ता था, उसको इसला वगैरह कुछ कहते हैं ऐसे उर्दू में, तो उसको ठीक करवाना पड़ता था, तब कहीं जा कर के आपको पढ़ना।
जी। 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 जी।
अब कोई दिखाना किसी को नहीं, सब गुरु बने हुए हैं, कोई किसी को अपने दिखाने सीधा वो लेगा, बना बनाया जा कर के मंच पे सुनाएगा या उस पर सुनाएगा।
जी।
और पढ़ना कम हो गया, कम हो गया, और उसके साथ साथ पुराना साहित्य मिलता भी नहीं है, लाइब्रेरियों में है, उतना समय किसी के पास जा कर के है नहीं है।
जी। जी। है नहीं।
तो पुराना साहित्य से जुड़ते हुए हम अब का साहित्य पढ़ें तब तो बात बनती है, लेकिन हम सीधे ही अभी का साहित्य पढ़ें और पुराने से वाकिफ़ ना हो तो कड़ी नहीं मिलती।
जी।
तो ये बात है।
तो ये आपका मैसेज है जो आज हमारा ये प्रोग्राम देख रहे हैं, जो लिखना चाहते हैं, जो कई स, कवि सम्मेलनों में भाग लेकर अगर सुनना भी चाहते हैं, तो I think it is important, जैसा वेणुगोपाल जी बता रहे हैं कि अपने इतिहास से अपनी जो पुरानी पीढ़ी है, जो लिख रही है, जो बोल रही है, उसे सुने, उसे पढ़े और कहीं ना कहीं उसे जोड़ने की कोशिश करें, वहीं से आपकी प्रेरणा आएगी। ऐसा नहीं कि मैंने गूगल में देख लिया या फिर कहीं और पढ़ लिया तो बस कलम लेकर लिख लिया। ये आपके हिसाब से कोई आ, मतलब ऑर्गेनिक तरीका नहीं है लिखने का, ये काफ़ी फोर्स सा है। तो आपके, आपके हिसाब से ये एक बहुत you know ख़ास मैसेज है हमारी ऑडियंस के लिए जो आज you know सुन रही है आपकी बात। तो uh, मुझे अब आपकी कोई एक रचना सुनना है। हम चाहते हैं कि हमारी ऑडियंस भी सुनकर समझ पाए कि किस रस के बारे में आप बात कर रहे हैं, चाहे वो हास्य हो चाहे व्यंग हो, जो भी आप सुनाना चाहें।
आपको पहले मैं एक हास्य की रचना सुनाता हूँ।
बिल्कुल।
हास्य और व्यंग में जैसे को और कोई एक दो रचना ऐसी सुनाऊंगा जिसमें हास्य व्यंग दोनों मिश्रित हों।
ठीक है।
आप पहले एक हास्य की रचना देखिए। जैसे ही मेरी पहली कविता खत्म हुई, वैसे ही दाएं पैर का एक जूता मंच पर आया।
हम्म। अच्छा। <laughs>
जैसे ही मेरी पहली कविता खत्म हुई, वैसे ही दाएं पैर का एक जूता मंच पर आया। मैं घबराया। पड़ोस में ही मेरे कवि मित्र बैठे थे।
जी।
मैंने उनसे पूछा, भगवान अब क्या करूं बताइए, अब क्या करूं बताइए।
हम्म।
वे बोले, भट्टड़ जी एक जूते का करोगे भी क्या, एक कविता और सुनाइए।
<laughs>
तो ये तो एकदम शुद्ध हास्य वाली बात हो गई।
वेरी नाइस।
एक हास्य का टुकड़ा बीच में और याद आ गया।
हाँ हाँ श्योर।
साली जी ने मुझसे पूछा, जीजा जी भोजन करने के लिए जूते खोलने पड़ेंगे क्या?
हम्म।
साली जी ने मुझसे पूछा, जीजा जी भोजन करने के लिए जूते खोलने पड़ेंगे क्या? जवाब मिला, खोलोगे नहीं तो खाओगे क्या?
<laughs>
तो ये तो हास्य की बात है।
हाँ, ये तो हंसी मजाक है, हास्य। और किस तरह से आप छोटी-छोटी चार पंक्तियों में बोल रहे हैं तो वो ऑडियंस का अटेंशन भी रिटेन करता है।
हाँ चलो।
बहुत खूबसूरत, बहुत खूबसूरत।
एक लड़का शादी से पहले लड़की देखने आया
हम्म।
तो उसने लड़की से पूछा, आपको गुलाब जामुन बनाना आता है क्या? आपको नाचना गाना आता है क्या?
हम्म।
आपको मोटर चलाना आता है क्या? लड़की बोली, भाई साहब यूँ टेढ़े टेढ़े मत जाइए, लाइन से आइए, पहले ये बताइए ये सब काम करने के लिए आपको कमाना आता है क्या?
ओफ़ो!
तो इसमें थोड़ा सा ये बात आ गई कि भाई अलग से हट करके बात आ गई।
<laughs> हाँ।
अब थोड़ा सा उसमें व्यंग। बेटा बोला, माँ मैं तुम्हारे दूध का कर्ज चुका दूं। बेटा बोला, माँ मैं तुम्हारे दूध का कर्ज चुका दूं, ऐसा विचार मेरे मन में आ रहा है।
अच्छा।
माँ बोली, बेटे पहले दूध वाले का तो चुका दे।
छः महीने से फिर फिर कर जा रहा है। माँ बोली, बेटे पहले दूध वाले का तो चुका दे।
अरे!
अब एक और तीखा व्यंग देखिएगा।
ओह! जी।
मुनादी हुई कि अपने अपने हथियार पास के थाने में जमा करवा दें।
जी।
मुनादी हुई, घोषणा हुई कि अपने अपने हथियार पास के थाने में जमा करवा दें। मैंने भी सरकारी हुक्म के प्रति अपनी मुस्तैदी दिखा दी। बंदूक, तलवार, बर्छे और भालों के बीच अपनी कलम थाने में जमा करवा दी।
उफ़! Well done. बहुत सही।
एक रचना और देखिएगा।
जी।
श्रीमान जी शिक्षा विभाग में उच्च अधिकारी हैं।
जी।
श्रीमान जी शिक्षा विभाग में उच्च अधिकारी हैं, कविताएं लिखते हैं, लेखक कहाते हैं, कुर्ते के ऊपरी जेब में दो दो पेन सजाते हैं, हस्ताक्षर मांगिए तो अंगूठा लगाते हैं।
अच्छा। <chuckles> ओ तेरी! <laughs>
तो ऐसे व्यंग की रचना है।
हाँ।
और एक मेरी बहुत प्रसिद्ध रचना हुई व्यंग की, और वो ऐसी बनी जैसे आपने कहा कि भाई रचना बन कैसे जाती है, कोई दिमाग में पहले बात आती है या सोच करके लिखते हैं।
जी। हाँ।
सोच करके लिखा हुआ तो ऐसे ही होता है, जो अनायास बन जाता है वो बहुत अच्छा।
जी। जी।
तो हम एक बार ये यहाँ एग्जीबिशन ग्राउंड में वो रावण का पुतला जलाया जाता है दशहरे पे, वो हम घूमने गए तो वो रावण का पुतला लगा तो उसको देख करके एक रचना बनी, बहुत बरसों पहले की बात है, लेकिन वो बहुत काफ़ी प्रसिद्ध हुई।
जी, दशहरे पे, हाँ। जी।
रामलीला मैदान में खड़े हुए हे रावण,
अच्छा।
तुम्हारे दस सिरों में बीस आंखें, कमाल है। जब तू रोता होगा तो वो दृश्य बड़ा अजीब होता होगा, जब तू रोता होगा तो वो सीन बड़ा अजीब होता होगा। रावण बोला, बेवकूफ़, ऐसा नहीं होता। रावण के राज में जनता रोती है, रावण नहीं रोता। रावण के राज में जनता रोती है, रावण नहीं रोता।
ओहो! <chuckles> क्या बात है!
तो ये है।
कितनी सिंपल हैं आपकी कविताएँ।
हाँ
मतलब भाषा इतनी खूबसूरत, इतने कम शब्दों में जैसे अ, इत बहुत सारी बातें कह जाना, इतना अच्छा मैसेज, नो डाउट आपकी कविताएँ इतनी मज़ेदार हैं और इसी कारण I think आपको काफ़ी सारी अ, जैसे टाइटल्स भी मिले हैं, काफ़ी सारे ऑर्गनाइज़ेशंस हैं देश में जिन्होंने आपको कई सारे टाइटल्स से नवाज़ा है, कई सारे आपको अ, पुरस्कार भी मिले हैं।
जी
आपने कितने 7000 से ज़्यादा अ, प्रोग्राम्स किए हैं आज तक?
जी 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 किए जी किए
देश भर, देश के आप तो विदेश में भी शायद अ, कई सारे कवि सम्मेलनों में भाग ले चुके हो।
जी भाग लिया जी।
तो थोड़ा-सा अपनी तारीफ़ खुद ही करिए प्लीज़, अपने बारे में बताइए कि आपकी इस उपलब्धि अ, इन उपलब्धियों के बारे में।
नहीं, तारीफ़ तो करनी जैसी कोई बात नहीं है। आ, मतलब मैं सबसे कम समय लेने वाला कवि हूँ मंच पर।
अच्छा।
मतलब कि सब लोग ये है कि एक कवि सम्मेलन का नियम होता है, पहले जब चलते थे तीन चार घंटे तो होने चाहिए, और यूपी राजस्थान में चले जाइए तो वहाँ तो सुबह करनी पड़ती है, और मुश्किल ये होती है वहाँ ओपन में होते हैं, कोई टिकट वाला कवि सम्मेलन होता नहीं, चंदे से कर लेते हैं।
अच्छा। ओह!
और जो बड़ी मंडियाँ होती है, चाहे वो अनाज की मंडी विशेषकर, उसमें जो खूब जगह होती है उसमें बीच में लगा दिया जाता है मंच, और उस पर आप और सुबह तक पढ़ना, और उस समय करती है जब खेत वगैरह कट जाते हैं और किसान बेफिक्र हो जाते हैं, तो आकर के अपना रात भर बैठे रहते हैं।
हुँ, हुँ। अच्छा। अच्छा। अच्छा।
तो पीछे तरफ चने मूंगफली वाले वो अपना बेचते रहते हैं, इधर कवि सम्मेलन होते रहता है।
अच्छा। <chuckles>
और वो लोग क्या करते हैं, जब कभी हमको बुलाते हैं तो उसमें खूब नाम दे देते हैं, बड़े बड़े नाम दे देते हैं उसमें नाम, और वो बुलाते नहीं किसी को, बुलाते पाँच छः कोई है, और वो नाम दे, इतने के दे दिए, तो वो सब देखे भाई इतने कभी आएंगे, तो हमने ऐसे कई कवि सम्मेलन जाना पड़ा।
अच्छा। ओ तेरी! अच्छा। <chuckles> अच्छा।
तो गए तो वहाँ देखा तो कोई नहीं है, पाँच छः है, और मैंने कहा सुबह तक चलाने हैं, अब क्या करें, तो वहाँ अब क्या किया जाए, तो सुबह तक चलाना है कार्यक्रम, तो तो अपना मामला तो ऐसा नहीं है, मेरा तो ऐसा है कि वो सालार जंग म्यूजियम ने घड़ी है देखो भीतर से, वो टन टन मारता निकल जाता है, तो अपना तो दो तीन बार चार बार में बोले जितनी देर हुआ उसमें भीतर चले गए।
ओह! <chuckles> अच्छा। <chuckles> जी। हाँ। <laughs> अच्छा।
और मैंने कहा तो बहुत मुश्किल हो गई, लेकिन फिर उसके हमने कहा कि इसका क्या किया जाए, और इसमें पारिश्रमिक जीवन यापन का यही साधन बन गया था, तो अब इसको निभाना भी है, तो उसमें हमने कुछ अपने विशेष लतीफ़े उसमें जोड़े कि जो वो लतीफ़े कि जो प्रचलन में नहीं है, जो हमने खुद बनाए हैं या आपस में मित्रों में बैठक में बने हैं, ऐसे लतीफ़े कर करके उसको उसको समय को निभाते थे।
जी। हाँ। अच्छा। अच्छा। अरे वाह! जी। वेरी नाइस अच्छा।
<laughs> ऐसा किया करते थे।
<chuckles> हाँ, तो आपको शायद देश के बाहर भी बुलाया गया है काफ़ी सारे कवि सविल- कवि सम्मेलनों में भाग लेने के लिए।
हम्म। जी हम्म जी
आप यूएस में और लंदन में काफ़ी सारी जगह पे प- आप परफ़ॉर्म कर चुके हैं।
जी हम्म, जी।
तो वो भी अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है कि राष्ट्रीय स्तर पर ही नहीं इंतर- अंतरराष्ट्रीय स्तर पर भी आपको वो रिकॉग्निशन मिला है। कई सारे आपको अ, टाइटल्स से भी नवाज़ा गया है, उसके बारे में बताइए।
विदेशों में मैं बालकवि वैरागी और हुल्लड़ मुरादाबादी, ये तीन लोग थे, और यहाँ से एक कवयित्री और थी प्रतिभा गर्ग।
जी।
तो ऐसे हम चार लोगों की टीम वहाँ गई थी। तो वहाँ पर एक बार, और फिर दूसरी बार जब उन्होंने मुझे सुना तो दूसरी बार मुझे एकल काव्य पाठ के लिए दूसरी बार अकेले को बुलाया उन्होंने। तो फिर मैंने वहाँ और एक कवि उसमें कवि सम्मेलन भाग लिया, और <clears throat> वहाँ लोग खूब इससे अच्छी तरह सुनते हैं, और इन विशेषकर इन छोटी रचनाओं को बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं, जो तुरंत में हो जाए वैसी रचनाओं को ज़्यादा पसंद करते हैं।
अच्छा, वाओ! जी। हाँ। करेक्ट। करेक्ट।
और जैसे पिछले मैंने कहा कि हाइकू एक विधा होती है पाँच सात पाँच अक्षरों में और तीन लाइनों में उसको निभाना पड़ता है।
जी, जी, जी। जी। जी।
तीन <clears throat> लाइनों में उसको अपनी बात कहनी पड़ती है।
जी।
आ, मैंने कई तीन हज़ार से अधिक वो हाइकू लिखे हैं।
वाओ! कुछ आपके दिमाग में एकदम से आता है तो सुनाइए।
तो दो चार में। हाँ कुछ आता है तो वो अब क्या है कि हम कब क्या बात कौन सी आ जाए ये तय नहीं रहता कि भाई तो बिस्तर हम लेटे रहते हैं तो बिस्तर में एक पेन और एक लॉन्ग बुक पड़ी रहती है।
जी। जी। अच्छा।
अब रात में नींद अनउनीदी अवस्था है और अब लिखना है कि ये है, सुबह में भूल जाएंगे लिखना, तो मिचमिची आंखों में टीम लाइट है उसमें भी थोड़ा घसीट के इशारा लिख लिया और रख दिया और सुबह में उसको अपना ठीक कर लिया।
<laughs> फेयर कर दिया।
एक डायरी रखते हैं जेब के अंदर, कहीं चलते चलते टैक्सी में बैठे बैठे रेल में बैठे कुछ याद आ गया तो उसको हिंट नोट कर लिया और फिर अपने जब चाहे जब उसको बना लिया ऐसा।
वॉव! यही है एक क्रिएटिव पर्सन की जो अपने आर्ट को लेकर, जो अपने इस पैशन को लेकर इतना जो एक कहते हैं ना एक जुनून है, एक पागलपन है, एक अ, आपकी आपकी तो जीवन की शैली है अभी, आपके तो जीवन का तरीका है अभी ये कि मतलब नींद में भी अगर आपको कुछ याद आ जाए, चलते-चलते कुछ याद आ जाए, इसमें। और ये मैं अपने कार्यक्रम में पहले भी कई बार कह चुकी हूँ कि एक कॉमन थ्रेड है, जितने भी आप कवियों से मिल चुके हैं, जितने भी कवियों को आपने सुना है, एक कॉमन थ्रेड है, वो है पावर ऑफ ऑब्जर्वेशन। हमारे इंटरव्यू की शुरुआत में ही आपने कहा था कि ट्रेन में जब आप गए थे तो आपने देखा कि देशभक्त बनिए।
हम्म
तो हम आमतौर पे चलते फिरते ऐसा काफ़ी कुछ होता रहता है, बट हम उस मोमेंट में नहीं जीते, हम कभी उस मोमेंट में उस चीज़ का ध्यान नहीं देते।
जी।
कोई टेढ़ा चल रहा है, कोई किसी ने फनी ड्रेस पहनी है, हम ये पावर ऑफ ऑब्जर्वेशन भूल चुके हैं। तो यही से एक आपकी प्रेरणा भी आती है जो आमतौर पे जीवन में आप देखते हैं। तो ये आज की जनरेशन फ़ोन से अगर निकल कर अपने आसपास की दुनिया को अगर देखेगी, वहीं पे आपकी इतने सारे जो इंस्पिरेशन मिलेगी आपको वहाँ से, वो चीज़ बहुत ज़रूरी है। तो ये चीज़ भी आपके जीवन से सीखनी चाहिए हमें।
जैसे कि कहा आपने कहा तुरंत में जैसे बनने वाली बात है, तो हम मित्रों के साथ घूमते घूमते यहाँ एबिट सर्कल है, वहाँ चले गए तो अब उसके चारों तरफ देखते हुए हमने कहा चलो यहाँ कुछ बनाओ।
हाँ। जी।
और उसमें चमन काफ़ी बड़ा हुआ था, गार्डन जो बड़ा हुआ करता, अब तो छोटा हो गया।
अच्छा।
उसमें बैठ जाते थे लोग, दस बीस पचास लोग बैठे रहते थे।
जी।
वहाँ बैठ गए, हमने कहा एक एक लाइन एक एक लाइन जोड़ते रहो, इसमें कविता बनेगी, देखो कैसे बनेगी।
जी।
तो अब इसमें एबिट से आपको देखिए और आ, आ, चारों तरफ का वातावरण देखिए, वहाँ की चहल पहल देखिए, आज से तीस चालीस साल पहले की स्थिति।
जी, जी।
और सामने ये है, सामने हनुमान जी का मंदिर है, नाका है, पुलिस है, बसें चल रही है, जब डबल डेकर हुआ करती थी।
हाँ। हाँ।
कि देखिए एबिड्स की भी शान जी, तो तुकें भी मिलाती जानी है।
अच्छा। <laughs>
देखिए एबिड्स की भी शान जी, भरी पूरी सभी है दुकान जी, लड़कियां फिरती लड़कों के संग, श्रीमती के साथ है श्रीमान जी।
अरे वाह!
श्रीमती के साथ है श्रीमान जी, सड़क पे चलते समय खुले रखना कान जी, बस के नीचे दब गए तो निकल जाते प्राण जी।
<laughs> हुँ। ओ तेरी!
इतने पे ही पड़ गई मंदिर पे नज़र, हमने कहा कहाँ पे तुम फंस गए हनुमान जी। तो मतलब हाथ से पैदा करना है किसी तरह, तो ये देखते हुए अपने करते, तो ये पैरोडी जैसा कुछ हो गया।
<laughs> हाँ। <chuckles> करेक्ट। करेक्ट। किस तरह से आपने वो कड़ियाँ जोड़ी है श्रीमती के साथ श्रीमान जी?
अब इसमें सिर्फ तो क्या ढूंढनी है और इसमें थोड़ा सा मनोरंजन पैदा कर देना है, इस तरह।
हाँ। हाँ।
तो मैं जैसे कह रहा था कि वो हाइकू वाली बात, तो हाइकू सुनाता हूँ।
हाँ।
उसकी पुस्तक भी <laughs> तैयार है, कई वर्षों से तैयार हो रही है।
जी।
तो उसकी मैंने ये, ये बहुत पहले लिख चुका था और 2009 में इसकी भूमिका लिखी जा चुकी पद्म भूषण गोपाल दास नीरज जी द्वारा, और उस पर काफ़ी काम भी हो चुका और उसको उसकी मेन मेक भी हमने ठीक करवा ली डॉक्टर ऋषभ देव जी से, सब कुछ तैयार हो गया।
अच्छा। जी। अच्छा।
लेकिन बस वो आलसी वाला मामला कुछ ऐसा ही दोस्त कुछ तो
<chuckles> नहीं, नहीं, पर आपको आपकी किताबें प्रकाशित करनी चाहिए because इतना मज़ेदार आप लिखते हैं और ये जो छोटी-छोटी 4 पंक्तियाँ हैं, ये पढ़ने में भी बहुत मतलब मज़ा आता है आज की ज अच्छा।
हाँ आप किताबें कह रही, एक किताब की <laughs> पढ़ी है यहाँ।
<laughs> नहीं, मैं तो चाहूँगी कि आपकी बहुत सारी किताबें आएँ, ताकि ऐसे ही हम पढ़ के आपको सुन के अ, एंटरटेन होते रहे, हँसते रहे।
हाँ,
बस यही तो चाहिए आज मतलब हमें जीवन में।
और जब ये किताबों की बात हुई तो जब डॉक्टर साहब से मैं बात कर रहा था ऋषभ देव जी से, तो जब बात कर रहा था तो कि भाई ऐसे पुस्तकें, हमने कहा पुस्तकें भाई खरीद कौन रहा है, खरीद कौन रहा है, सब भेंट देने में जाती है, इसको भेंट दे दी उसको भेंट दे दी, खरीदता कोई नहीं है।
जी। हुँ।
बाकी जैसे कहता हूँ कि भाई एबिट्स पे चले जाइए, इतवार को जाइए, पुस्तकें फुटपाथों में पड़ी होती है, जूते सजे होते हैं शोरूमों में,
जी। जी। ओह! <laughs>
तो आपको पुस्तक खरीदता कोई नहीं है। सब उसमें दाम दो सौ रुपये लिख लो, पाँच सौ लिख लो, बेचना तो है ही नहीं ना, तो बिकती तो है ही नहीं।
<chuckles> जी।
तो उस पर हमने एक हाइकू लिखा। अब उसमें ये ध्यान रखने की बात है, पहले में पाँच लाइन, दूसरे में सात, पाँच अक्षर, दूसरे में सात अक्षर, तीसरे में पाँच अक्षर।
हाँ, बताइए। जी। 5 जी।
सम्मिलित अक्षर नहीं गिने जाएंगे, एक ही अक्षर गिना जाएगा, क्यों जैसे आएगा।
अच्छा। जी, जी, जी।
किताब लिखी सराही गई खूब, रद्दी में बिकी।
तेरी।
अच्छा, अब ये इतनी देर क्यों हो गई पुस्तक में, उस पर एक हाइकू देखिए।
हम्म।
समय बीता, योजना धरी रही, आलस जीता। अब इसमें थोड़ा सा हास्य का पुट भी और अपनी गरज निकलने के बाद में अपन उसको छोड़ देना। मक्खन लगा, काम होने के बाद ढक्कन लगा।
My God.
अब एक बात, आपने कहावत सुनी होगी, शैतान के मुंह से भगवान का नाम नहीं निकलता, शैतान के मुंह से राम का नाम नहीं निकलता,
जी।
लेकिन कभी चाहता है तो निकलवा देता है। अब देखिए, बोला शैतान, इसमें व्यंग देखिएगा, बोला शैतान आदमी को देख के, हे भगवान।
जी। ओह my God, amazing.
अब एक हास्य वाला देखिए इसी हाइकू, करके शादी घर में घुसा लिया आतंकवादी।
जी। <laughs>
अब एक व्यंग और, बिकता नीर, हम हरिद्वार गए, वहाँ गंगा के किनारे पानी की बोतलें बिक रही है।
जी। अच्छा।
बिकता नीर, हद हो गई यार, गंगा के तीर, इतनी गंगा बह रही लेकिन कोई नहीं पीता पानी उसमें, सबको पानी।
हाँ, पीता है।
सांप ने डसा, सांप सांप ने डसा तो आदमी ने सोचा ये खूब फंसा,
<laughs>
बोलेगा कौन, आधे तो बेचारे गूंगे, आधे हैं मौन।
वाह।
घर बार है, घर बार है, सारे लोग पीते हैं, घर बार है।
ओह, अमेजिंग।
हद हो गई, भला करने गए भद हो गई।
वाह,
तो इस तरह हाइकू मतलब
अमेजिंग। इतने कम शब्दों में ऐसा व्यंग करना, अमेजिंग।
काम से
I don't think, मतलब हमने भी इतने इंटरव्यूज़ किए हैं, इतना ही देख, हमने कभी नहीं देखा कि इतने कम शब्दों में इतना खूबसूरत व्यंग करना।
जी जी धन्यवाद।
ये शायद आप इसके पायनियर हैं, आपने ही शायद इसकी शुरुआत की है।
नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं, बहुत लोगों ने लिखा है, बहुत लोगों ने किया है। एक
ब्यूटीफुल, बहुत बहुत खूबसूरत।
एक हाइकू और याद आया, मैं सुनाता हूँ।
जी।
जो दवाखानों में आजकल शोषण होता है,
जी।
डॉक्टर जिया, डॉक्टर जिया, माँ को खून चढ़ाया, बेटे का पिया।
ओह my God. <laughs>
<laughs> तो ऐसे मतलब हाइकू आपको सुनाया। अब आखिरी एक हाइकू और सुना देता हूँ।
जी बिल्कुल।
दिल का हाल दिल में ही रखना वेणुगोपाल। <laughs>
<laughs> वेरी नाइस, बहुत बहुत मज़ेदार। इतना इतना शायद ही हम आ, किसी इंटरव्यू में हंसे होंगे जितना आपसे बात करके आ, बहुत बहुत मज़ा आया। आप राजस्थानी में भी आ, लिखते हैं, जैसे आपको उर्दू से, हिंदी से, राजस्थानी भाषा से उतना ही प्रेम है, उतना ही लैंग्वेज पर आपका कमांड है।
जी जी।
राजस्थानी में एकदम से आपको कुछ अगर याद आता है तो प्लीज़ सुनाइए।
जैसे मैंने अभी एक आपको सुनाया, लड़का लड़की देखने आया,
जी।
तो उसी ढंग का एक राजस्थानी में सुनाता हूँ एक टुकड़ा।
जी।
ब्याह के पहली छोरा को बाप जब छोरी ने देखण न आयो, जना पिन पूछ्यो आपने धार्मिक ग्रंथा में सो काई काई आवे।
<laughs> अच्छा।
ब्याह के पहली छोरा को बाप जब छोरी ने देखण न आयो, जना भी ने पूछ्यो आपने धार्मिक ग्रंथा में सो काई काई आवे।
हम्म।
छोरी बोली रामायण आवे, बातों में आपने अठई पढ़कर सुनाऊं और महाभारत आपका घर में आया पचे करवाऊं।
<laughs>
तो ऐसे राजस्थानी में छोटे छोटे टुकड़े। <laughs>
बहुत मज़ेदार, बहुत ही मज़ेदार। बहुत बहुत एक तो भाषा भी आपकी इतनी सरल और मज़ेदार और छोटे छोटे लाइन, I think ये आज का नीड ऑफ the our है अगर आप अपनी ऑडियंस से भी जुड़े रहना चाहते हैं, कनेक्टेड रहना चाहते हैं। जैसे आपने बताया लंबी लंबी कविताएं कोई नहीं सुनता, तो बहुत हम मतलब प्रे करेंगे कि आपकी किताब जो आप आलस के मारे शायद प्रकाशित नहीं कर पा रहे हैं, वो बहुत जल्दी आए और आप हमारे समक्ष आकर, हमारी ऑडियंस के समक्ष आकर वो किताब हम हमारे साथ शेयर करें, ताकि हम उसे खरीद कर ज़रूर पढ़ें और इसी तरह से हम अपना भी मनोरंजन करें पढ़कर।
जी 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 ज़रूर।
आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आप दूरदर्शन यादगिरी के स्टूडियो में आए, हमें इतना हंसाया, हमसे इतनी खूबसूरत बातें करी और आप जैसे पर्सनालिटी से मिलकर हमें बहुत बहुत अच्छा लगा।
जी।
धन्यवाद। हम बात कर रहे थे वेणुगोपाल जी भट्टड़ से, जो हमें इतना हंसा रहे थे। इत, हाइकू जैसी एक नई टेक्निक जिसमें कम शब्दों में इतना खूबसूरत व्यंग करना, इतनी मज़ेदार बातें करना, अपनी बात को व्यक्त करना एक बहुत बड़ा आर्ट है, एक बहुत बड़ा टैलेंट है। इससे ये पता चलता है कि वो कितना सोचते हैं, कितना ऑब्जर्व करते हैं, कितनी खूबसूरत कविताएं लिखते हैं। हमें तो बहुत मज़ा आया आज उनसे बात करके। बहुत छोटी-छोटी बातें जो उन्होंने कही, लाइफ स्किल्स हैं ये, जैसे खूब पढ़िए, अपने साहित्य से, अपनी पुरानी बातों से जुड़े रहिए, तभी आप अपने लेखन को, अपनी जीवन को एक नेक्स्ट लेवल पर लेके जा पाएंगे। पावर ऑफ ऑब्जर्वेशन बहुत ज़रूरी है। लिव इन द मोमेंट. अपने फ़ोन से निकलकर यदि आप बाहर की दुनिया में देखेंगे तो आपकी जो क्रिएटिव माइंड है उसे भी एक बहुत प्रोत्साहन मिलेगा, देखने का एक नया नज़रिया मिलेगा और क्या पता आप भी ऐसी कई कविताएं लिखकर हैदराबाद के कवि सम्मेलनों में, अखिल भारतीय सम्मेलनों में अपना नाम बना पाएंगे, जिस तरह वेणुगोपाल जी भट्टड़ ने आज अपना नाम बनाया है। दूरदर्शन में आकर हमें खूब खूब हंसाया। हम दूरदर्शन की तरफ से ये प्रे करते हैं कि जो किताब वो लिख रहे हैं वो जल्द ही आए, हम उसे पढ़ें और इसी तरह से हंसते रहें, मुस्कुराते रहें और दूरदर्शन यादगिरी के साथ इसी तरह से जुड़ते रहें। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद कि आज आपने ये कार्यक्रम देखा। आई होप आपको बहुत मज़ा आया होगा, खूब आपने हंसा होगा। अब तब तक के लिए मैं आपकी होस्ट पूनम गोलेछा आप सबसे विदा लेती हूँ। मिलते हैं अगले प्रोग्राम में।